जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो भारत और Australia के बीच में जो दूसरा वनडे मुकाबला खेला गया उसी मुकाबले के बारे में। तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस रोमांचक मुकाबले के बारे में जानने के लिए। और वहीं दोस्तों, अगर आप भी इस रोमांचक मुकाबले को देखने के बाद खुश हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और वहीं दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट हमने रखा है बस मात्र पाँच सौ लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना। और अगर आप भी हमारे चैनल RS news पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि मेजबान Australia और भारत के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मुकाबला सिडनी के cricket ग्राउंड पर खेला गया, जहां पर Australia के कप्तान Aaron Finch ने लगातार दूसरे मैच में टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया। तो वहीं हम आपको बताएं, आज पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने उतरी Australia की टीम की तरफ से एक बार फिर से कप्तान Aaron Finch और David Warner ने एक अच्छी शुरुआत दी। दोनों ने पहले पावर प्ले में उनसठ रन बटोरे। वहीं ग्यारहवें ओवर में ही David Warner ने अपने वनडे करियर का तेईसवां अर्धशतक भी पूरा कर लिया। उन्होंने महज उनतालीस गेंदों में छह चौके और दो छक्कों की मदद से अर्धशतक जमाया। तो वहीं फिर दोनों ने बीस ओवर में एक सौ सत्रह रन जोड़ दिए थे। हालांकि दोस्तों, कप्तान Aaron Finch ने लगातार दूसरी पारी में दमदार बल्लेबाजी की और साठ गेंदों में पांच चौके और एक छक्के की मदद से अर्धशतक अपना पूरा किया। हालांकि साठ रन के स्कोर पर मोहम्मद शमी की गेंद पर विराट कोहली के हाथों वो अपने कैच थमा बैठे, जिसके चलते आज के इस मुकाबले में Aaron Finch अपनी साठ रन की पारी में छह चौके और एक छक्का लगाकर आउट हुए। तो वहीं दोस्तों, फिर बल्लेबाजी करने के लिए आए Steve Smith, जहां पर Steve Smith तूफानी बल्लेबाजी करते, लेकिन उससे पहले David Warner का विकेट गिर गया। जी हां दोस्तों, दरअसल छब्बीसवें ओवर की तीसरी गेंद पर गेंदबाजी करवा रहे थे रविंद्र jadeja, जहां पर Steve Smith ने सामने की तरफ शॉट मारा और गेंद सीधा श्रेयस अय्यर के हाथों में गई, लेकिन David Warner दूसरा रन भागने के लिए दौड़े तो श्रेयस अय्यर ने डायरेक्ट गेंद से गिल्लियां उड़ाकर David Warner को रन आउट कर दिया। और यहां पर David Warner ने आज सतहत्तर गेंदों में तिरासी रनों की शानदार पारी खेली और अपनी इस पारी के दौरान उन्होंने सात चौके और तीन छक्के लगाए। तो वहीं दोस्तों, फिर बल्लेबाजी करने आए Steve Smith ने आज तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी कर कर चौसठ गेंदों में एक सौ चार रन बनाए और अपनी इस पारी के दौरान उन्होंने चौदह चौके और दो छक्के लगाए थे। वहीं दोस्तों, Steve Smith को आउट करा हार्दिक पांड्या ने। जी हाँ दोस्तों, हार्दिक पांड्या जिन स, जिनका आप सभी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि वो आखिरकार कब भारत की तरफ से गेंदबाजी करते हुए दिखाई देंगे, तो आज उन्होंने ये कारनामा कर कर दिखाया। और दोस्तों, मोहम्मद शमी ने यहाँ पर Steve Smith का शानदार कैच लपका, जिसके चलते Australia की टीम को यहाँ पर तीसरा सबसे बड़ा झटका लगा था। तो वहीं फिर Marnus Labuschagne और glenn maxwell ने मिलकर पारी को संभाला और फिर ये दोनों भी तूफानी अंदाज में खेलते हुए दिखाई दिए। जी हाँ दोस्तों, जहां Marnus Labuschagne ने मात्र छियालीस गेंदों में ही अपनी हाफ सेंचुरी पूरी कर दी, तो वहीं glenn maxwell भी ताबड़तोड़ छक्के और चौके बरसा रहे थे। तो वहीं glenn maxwell ने भी आज के इस मुकाबले में खबर बोले जाने तक पंद्रह गेंदों में सैंतीस रन मार दिए थे। तो दोस्तों आज के इस मुकाबले में दोनों ही बल्लेबाजों ने आगे Australia के स्कोर को बढ़ाने की कोशिश की। तो वहीं दोस्तों आज के इस मुकाबले में भारतीय गेंदबाजी का इतना ज्यादा रोल देखने के लिए मैदान पर नहीं दिखा, जहां पर हार्दिक पांड्या ने काफी किफायती गेंदबाजी की। लेकिन दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि भारत की तरफ से हार्दिक पांड्या की गेंदबाजी को आप दस में से कितने अंक देना चाहोगे। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।